Hello students, welcome to my channel Vision Study IQ. आज इस वीडियो में हम देखिए Indian Polity by Laxmikant का chapter 26 जो है Supreme Court, इसके बारे में हम सीखेंगे। तो not only Laxmikant के बुक का तो मैंने सब कवर किया है, लेकिन Supreme Court के और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो सारे मैंने इस वीडियो में कवर किए हैं, ताकि बहुत सारी जो अलग-अलग एग्ज़ाम में Supreme Court पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसका आपको कंसेप्ट समझे, आप उसके आंसर दे पाए। ठीक है, तो चलो शुरू करते हैं chapter 26 of Laxmikant book supreme court. तो Supreme Court of India को समझने से पहले हमें देखिए हमारा Indian Judiciary system को समझना ज़रूरी है। आपको इसकी बेसिक तो पता होगी कि ये एक दूसरे से कनेक्ट होता है। मतलब अगर आपका केस कोई चल रहा है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, आप अगर उसको हार जाते हो तो आप हाई कोर्ट में अप्लाई कर सकते हो। हाई कोर्ट में भी अगर आप जा, हार जाते हो तो आप Supreme Court में भी उसको अप्लाई कर सकते हो। सब में ऊपर का टॉप मोस्ट क्या होता है, Supreme Court होता है। ये एक दूसरे से इसका स्ट्रक्चर किस तरह से है, ये सिंगल इंटीग्रेटेड जुडिशरी सिस्टम। इसका मतलब यही होता है कि एक दूसरे से हम कहेंगे ये कनेक्ट होता है। जैसे मैंने कहा कि अगर आप डिस्ट्रिक्ट में हार जाते हो तो हाई कोर्ट में अप्लाई कर सकते हो, हाई कोर्ट में हार जाते हो तो Supreme Court में आप अप्लाई कर सकते हो। मतलब Supreme Court का जो डिसीजन होता है ना, तो ये सब पे मतलब इनको सबको उसको सुनना ही पड़ता है। ठीक है, ये फाइनल डिसीजन होता है। तो यहाँ पे ऐसा नहीं है कि कोई अगर स्टेट में मतलब महाराष्ट्र में कोई अगर डिसीजन लिया गया उस वहाँ के डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से, तो उसको मतलब Supreme Court में आप उसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते, ऐसा नहीं है। सिंगल इंटीग्रेटेड जुडिशरी सिस्टम में आप अप्लाई कर सकते हो। तो यही इसके मीनिंग होते हैं। यहाँ पर सब अपनी मनमानी नहीं कर सकते, तो फाइनल डिसीजन Supreme Court लेता है और इनका भी इम्पोर्टेंट होता है। ठीक है, अब आपको ये पॉइंट को देखिए समझना है। Unlike the other two branches, हमने देखा था इससे पहले कोई वीडियो में, मुझे याद नहीं आ रहा है, आ, उसमें हमने देखिए तीन ऑर्गन देखे थे हमारे पूरे सिस्टम के, एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेटिव और जुडिशरी। तो देखिए हमने पार्लियामेंट चैप्टर में इसके बारे में डिस्कस किया था कि तीन ऑर्गन्स होते हैं हमारे सिस्टम के, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी और लेजिस्लेटिव। अब ये पॉइंट क्या कह रहा है देखिए, unlike the other two branches executive, legislature in India judiciary is integrated. अब इसको आपको समझना है, that mean that even though there may be high courts in state, the law declare by the Supreme Court shall be binding on all courts within the territory of India. Article 141 में इसको बताया गया है। मैं आपको इसको बेसिक से एकदम सिंपल करके समझाता हूँ। तीन ऑर्गन है हमारे, एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेटर और जुडिशरी। अब हम इसमें जुडिशरी पढ़ रहे पढ़ रहे हैं। तो अब देखिए कोई स्टेट है हमारे इंडिया की, मैं महाराष्ट्र का एग्जांपल लेता हूँ। महाराष्ट्र के जो कोर्ट है, हाई कोर्ट है महाराष्ट्र में, तो वो कोई अगर डिसीजन लेता है किसी टॉपिक को लेके तो उसका वो फाइनल डिसीजन नहीं होगा, ठीक है। आ, मतलब यहाँ पे वो जो हमारा जो Supreme Court डिसीजन लेता है वही पूरे इंडिया पे एप्लीकेबल होता है। हंड्रेड परसेंट आपको ये बात आपके माइंड में बिठाना है कि जो हाई कोर्ट में डिसीजन लिया गया है फाइनली या शुरू में कोई अगर केस के बारे में, तो वो पूरे इंडिया पे एप्लीकेबल होता है। ये आर्टिकल 141 में बताया गया है, ठीक है। अभी हम एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर की बात करें तो समझो कोई बिल आ रहा है जो कोई पर्टिकुलर स्टेट में वो एप्लीकेबल है, ठीक है, तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वो बिल हर स्टेट में एप्लीकेबल होगा। जैसे मैं बात करूं कि एनआरसी की अगर मैं बात करूं कि अगर एनआरसी कोई स्टेट में एप्लीकेबल हो जाता है तो ज़रूरी नहीं है कि हर स्टेट में एप्लीकेबल होगा। बट अगर हम बात करें जुडिशरी की, तो अगर हमारा जो Supreme Court है, जो एक फाइनल कोर्ट हम कहेंगे उसको, अगर वहाँ पे कोई डिसीजन लिया जाता है किसी स्टेट का, अगर कोई डिसीजन को वो कहते कि नहीं आपने ये रॉन्ग डिसीजन लिया है, हम इसको इस तरह से कहते कि ये सही है, तो वो अब उस स्टेट पे भी एप्लीकेबल होगा और पूरे इंडिया के पूरे जितने भी स्टेट है उनको Supreme Court की ये बात मानना ही पड़ेगी। ये होता है हमारा इंटीग्रेटेड जुडिशरी सिस्टम। और ये किस आर्टिकल में बताया गया है? आर्टिकल 141। तो हर बार ज़रूरी नहीं है कि एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर समझो कोई लॉ लाते किसी पर्टिकुलर स्टेट में वो लॉ है तो पूरे अलग स्टेट में भी वो होगा, वहाँ पे ये कंडीशन नहीं है, ठीक है। हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, लेकिन यहाँ पे बाउंड टू है, होगा ही होगा। जो Supreme Court ने कहा है वो पूरे स्टेट स्टेट को सुनना ही पड़ेगा, ठीक है, उसको एप्लीकेबल करना ही पड़ेगा। अब हम Supreme Court से रिलेटेड फर्स्ट कुछ जी के कवर करेंगे, उसके बाद हम हमारे मेन पॉइंट पे आएंगे, क्योंकि हमको बैकग्राउंड भी पता होना चाहिए जब हम कोई टॉपिक सीखते हैं। तो मैं स्टार्टिंग में मोस्टली जी के रखता हूँ, उससे रिलेटेड कुछ फैक्ट्स एंड फिगर आपको बताता हूँ, फिर पॉइंट पे आता हूँ, हमारे मेन टॉपिक पे हम आते हैं। तो देखिए, the design of the Supreme Court building was design in the Indo British architecture style by the chief architect Ganesh Bhikaji Dev Devalkar, the first Indian president of the Central Public Works Department. तो हमारे देखिए the design of the Supreme Court building का जो डिज़ाइन है वो कब बना था? इंडो ब्रिटिश के टाइम में वो बना था, उनकी स्टाइल हमने ली थी architect style by the chief architect. उस टाइम के एक चीफ आर्किटेक्ट थे जिसने ये डिज़ाइन किया था, उनका नाम क्या था? गणेश भिकाजी देवलालीकर। तो हमें ये नाम भी याद रखना है। उसके बाद ये कौन थे? उसके बाद ये द फर्स्ट इंडियन प्रेसिडेंट भी बने थे of the central public works department. तो ये तीन चार हमने जीके के पॉइंट इसमें कवर कर दिए कि हमारे जो Supreme Court बिल्डिंग का डिज़ाइन है वो इंडो ब्रिटिश के टाइम उसको डिज़ाइन किया गया था। कौन थे उसके आर्किटेक्ट? ठीक है, चीफ आर्किटेक्ट थे गणेश भीकालाल जी देवलकर। उसके बाद वो क्या बने? The first Indian president of central public works department. इसके बाद और कुछ फैक्ट फिगर और जीके देखिए। The first chief justice of supreme court कौन थे वो? हरिलाल जेकी सुंदास कानिया, ये हमें पता होना चाहिए। The first female justice of supreme court वो है मिस मिस फातिमा बी। इसके बाद देखिए the person who became the chief justice for maximum time, तो बहुत बार जो chief justice of India के बने वो, तो कौन थे वो? तो यशवंत विष्णु चंद्रचूड़। उसके बाद the first Sikh chief justice justice of the supreme court वो थे जगदीश सिंह केहर। तो ये भी हमें पता होना चाहिए, जीके में ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं कई अलग अलग एग्जाम में। शॉर्टेस्ट टेन्योर chief justice, बहुत शॉर्टेस्ट टेन्योर था उनका, तो कमल नारायण सिंह थे वो। कब से कब तक? 25 नवंबर 1991 टू 12 दिसंबर 1991। तो ये उनका ड्यूरेशन था, सब में शॉर्टेस्ट। उनका नाम क्या था? कमल नारायण सिंह। इसके बाद देखिए emblem of the supreme court of India, तो इसमें से हमारे Supreme Court of India का एम्बलेम क्या है? तो कई लोगों के देखिए माइंड में अगर ये क्वेश्चन मैं अगर पूछता हूँ तो उनको आंसर ये लगेगा कि एक हाथ में कोई तराजू एक लेडी के हाथ में, दूसरे हाथ में स्वॉर्ड है। तो एक्चुअली ये हमारे Supreme Court का एम्बलेम नहीं है, ये है उसका एम्बलेम। अगर हम मोटो की बात करें तो यह तो धर्मस्तो जय है, इसको हम मोटो कह सकते हैं और ये हमारा एम्बलेम है। तो अब क्वेश्चन ये आता है तो आता है कि फिर ये क्या है जिसके हाथ में एक लेडी है, उनके हाथ में एक तराजू है, एक हाथ में तलवार है। तो इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ, लेकिन यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर ये है, ये नहीं है। ठीक है, मोटो अगर पूछा जाए तो यह तो धर्मस्तो जय और एम्बलेम ये है इसका। तो अब हम बात करते हैं इस इमेज की जिसके एक हाथ में है सॉर्ड, आंखों पे पट्टी है और एक हाथ में तराजू है। तो ये कंसेप्ट कहाँ से निकल आया? देखिए एंशिएंट रोम में goddess of justice is Justitia, ठीक है, गॉडेस ऑफ जस्टिस को जस्टिया कहा जाता है, whose scales are in one hand, the second is a double edge sword जैसे इसमें बताया गया है, and the bandage is Banded on the eyes, same यही यहाँ से ये कंसेप्ट आया है एंशियंट रोम, रोम से, गॉडेस ऑफ जस्टिया हम इसे कह सकते हैं। तो इसके अंदर ये ये चीज़ें क्या इस तरह इस मतलब नॉर्मली नहीं ली गई है, कुछ इंडिकेट करती है, कुछ हमें दर, दर्शाती है, जैसे कि सॉर्ड हो गई, फिर ये तराजू हो गई और एक्सेट्रा। तो उसके बारे में हम अभी जानते हैं। तो सब में पहले देखिए swords express the balance of justice and conscience, sorry conscience. तो ये एक्सप्रेस करता है बैलेंस, ठीक है, एंड कॉन्साइंस। और उसके बाद ये इंपॉर्टेंट है, आंखों पे आई शेडो, आंखों पे पट्टी। मतलब देखिए अगर आप आ, कोई पो, पोस्ट पे हो, फॉर एग्जांपल आप जज हो, तो आपको ये नहीं देखना है कि सामने कौन है। यहाँ पे जज तो नहीं कहेंगे हम कि मतलब फेयरलेसली डिसीजन लेना है। अगर आपका कोई रिलेटिव सामने है तो उसके लिए भी वही डिसीजन होगा जो किसी और के लिए होगा। तो आपका जो डिसीजन है, आपका जो जस्टिस है वो फेयरलेसली होना चाहिए, सबके लिए समान होना चाहिए। तो ये दर्शाता है। अब यहाँ पे हमें कंपैरिजन करना है अमेरिकन जुडिशरी सिस्टम और Indian judiciary system के बीच में। तो अब देखिए एक सेंट्रल जुडिशरी सिस्टम होता है और एक फेडरल जुडिशरी सिस्टम होता है। सेंटर मतलब देखिए जो हम यहाँ पे एग्जांपल कहेंगे हाई कोर्ट है, ठीक है, और फेडरल मतलब जो छोटे छोटे कोर्ट है, Supreme Court देखिए हम उसको सेंट्रल कहेंगे, उसके बाद हाई कोर्ट और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट को हम जो नॉर्मल फेडरल कोर्ट कहते हैं। तो मैंने यहाँ ये एग्जांपल लिया है, शायद इससे आपको इसको समझने में आसान आसानी होगी कि अमेरिका का जुडिशरी सिस्टम किस तरह का है। तो देखिए वहाँ पे सेंटर तो सेंटर है, उसकी एक अलग पावर है, मगर फेडरल जो जुडिशरी सिस्टम है वहाँ के जो अलग अलग स्टेट है उनको भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट दिया गया है। वहाँ के जो सेंट्रल जुडिशरी सिस्टम का जो डिसीजन है वो बाउंड टू नहीं है, वो फाइनल नहीं होता है हर स्टेट पे। हर स्टेट का अपना अपना एक इम्पोर्टेंट है, वो भी अपने डिसीजन लेते हैं, अपने लॉ बनाते हैं। तो वहाँ पे सेंटर उनको फोर्स नहीं कर सकता कि हमारा फाइनल डिसीजन ये है, आपको मानना पड़ेगा। सिंपल लैंग्वेज में जैसे कि एग्जाम्पल एक मूवी आई थी हमारे ऋतिक रोशन जी की, जोधा अकबर, उसके अंदर देखिए ये सेंटर तो होते हैं मगर उनके जो सेंटर जो जुडिशरी उनको हम कहेंगे अकबर जी को, मगर महाराणा प्रताप भी उनके जगह पे एक बहुत पावरफुल थे, हर बात इनकी नहीं मानते थे। तो ये एक अच्छा एग्जाम्पल हम कह सकते हैं अमेरिकन जुडिशरी सिस्टम को समझने के लिए। ये और एक एग्जाम्पल है, शायद इससे आपको ये कंसेप्ट समझ में आ जाएगा। देखिए मैं जो एग्जाम्पल दे रहा हूँ ना, सिर्फ कंसेप्ट समझने के लिए आपको दे रहा हूँ, बाद में इसको किसी और चीज़ से आपको लिंक नहीं करना है। यहाँ पे या कंसेप्ट समझना है उसे भूल जाना है। अब देखिए अमेरिकन जुडिशरी सिस्टम की अगर मैं बात करूँ तो वहाँ का सिस्टम किस तरह से है कि यहाँ पे ये समझ लीजिए, देखिए सेंट्रल जुडिशरी सिस्टम है और ये ये फेडरल जुडिशरी सिस्टम है इंडिया, और अमेरिका जो है ये सेंट्रल जुडिशरी सिस्टम है। तो ऐसा तो नहीं हो रहा है ना कि जो भी यहाँ पे अगर जॉर्ज बुश हम कहेंगे या फिर हमारे जियो बाइडन जी जो कहेंगे या ट्रंप जो कहेंगे वो हम इंडिया को सुनना है। नहीं भाई, आप आपके जगह पे बेस्ट हो, पावरफुल हो, बट हमारा भी कुछ इम्पोर्टेंट है, हम आपकी हर बात नहीं मानेंगे। ये है अमेरिकन जुडिशरी सिस्टम। कोई ट्रंप आ जाए या फिर ये आ जाए या फिर और कोई भी आ जाए, हमारा भी एक इम्पोर्टेंट है। तो इस तरह से हमें बस ये लिंक करना है कि वहाँ पे स्टेट का एक अलग इम्पोर्टेंस है, वो भी अपने डिसीजन लेते हैं वो भी, बट उन पे फाइनली अमेरिका के मेन जो Supreme Court है उसका कोई वर्चस्व पूरी तरह से नहीं होता है। अब हम आते हैं हमारे Indian judiciary system पे। अब इसको आपको समझना है, अमेरिका का हमने समझ लिया। अब यहाँ पे देखिए ये कह रहे हैं कि ये Supreme Court, इनको थोड़ी देर के लिए आप कंसिडर कीजिए, I am the boss. India के अंदर ये कह रही है कि मैं बॉस हूँ, ठीक है। तो उसके बाद हाई कोर्ट क्या कह रहा है, यस राइट, आप बॉस हो। उसके बाद subordinate cour क्या कह रहा है, यस राइट, आप बॉस हो। मतलब ये पूरी तरह से इनकी बात मान रहे हैं। अगर Supreme Court कोई डिसीजन लेता है तो अब इनको मानना ही मानना है, ये दोनों को मानना ही मानना है। अमेरिका में वैसा नहीं हो रहा था, वहाँ पे ये Supreme Court इस तरह से उनका कंसेप्ट नहीं था। बस अब यहाँ पे देखिए क्या है, I am the boss right, Supreme Court हो भाई subordinate cour हो, इनका फैसला आखिरी होगा, इनकी हर बात इनको मानना होगी। ये है हमारा Indian judiciary system. अब देखिए, the Supreme Court of India was inaugurated on January 28 1950। Date हमें याद रखना है Supreme Court से रिलेटेड ये। उसके बाद इससे पहले तो कुछ होगा ना, उसको फिर इन्होंने सक्सीड किया होगा। तो देखिए, it succeeded the Federal Court of India. किसको सक्सीड किया? Federal Court of India establish under the Government of India Act of 1935। ये याद रखना है हमको, कब एस्टेब्लिश हुआ, इससे पहले किसको सक्सीड किया, कब किया, ठीक है। तो ये सारी इंफॉर्मेशन बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है, तो इसे नोट करके आप रख लीजिए। इसके बाद देखिए, the Regulating Act of 1773 establish Supreme Court at Fort William Calcutta. This Supreme Court consist of one chief justice. देखिए वन chief जस्टिस था उस टाइम में, उसके बाद three other regular जजेस। Sir Elijah Impey was the first chief justice of the Supreme Court. तो ये था रेगुलेटिंग एक्ट 1773। अब organisation of Supreme Court, number of जजेस के देखिए इस तरह से इसका स्ट्रक्चर था। The original strength of Supreme Court was eight जजेस, 19 में 50 की बात कर रहा हूं, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, 1950 में 8 जजेस, उसके बाद 1956 में 10 जजेस, 1960 में 13 जजेस, 1977 में 17 जजेस, 1986 में 25 जजेस। तो इस तरह से ये बढ़ते गए। ऑब्वियसली केसेस जब बढ़ेंगे, जब ज़रूरत बढ़ेंगी जजेस थे, तो ये बढ़ते जाएंगे, कम तो नहीं होंगे। तो इस तरह से ये कब कितने बढ़े, ये पूरा उसका स्ट्रक्चर है। अब हमें क्वालिफिकेशन देखना है Supreme Court के जजेस से। तो सब में पहला हर जगह पे ये इंडिया में होता है, must be citizen of India. तो थोड़ी देर के इसको आप भूल जाइए, हर जगह आपको ये देखने को मिलेगा। अब हम मेन क्वालिफिकेशन पे आते हैं। तो अब ये main qualification, qualification of जज ऑफ Supreme Court. तो जज of a high court for 5 years, तो हाई कोर्ट का जज होना चाहिए 5 ईयर कम से कम। उसके बाद advocate of high court for 10 years, तो दोनों में से अगर एक भी है तो वो क्वालिफाई यहाँ पे कर जाएगा। जज अगर है तो 5 इयर्स का होना चाहिए, एडवोकेट है तो 10 इयर्स का। कहाँ पे? हाई कोर्ट का, हाई कोर्ट में। उसके बाद हमने ये तो देख लिया कि जज of a high court for 5 years, advocate of a high court for 10 years, advocate है तो 10 इयर्स और जज है तो 5 इयर्स हाई कोर्ट में इतना उन्होंने ड्यूरेशन स्पेंड करना चाहिए, होना चाहिए। उसके बाद distinguished jurist in my opinion, यानी मैं अपनी बात नहीं कर रहा हूँ, हमारे प्रेसिडेंट के नज़र में वो एक डिस्टिंग्विश ज्यूरिस्ट होना चाहिए। अब यहाँ पे हमें एक बात याद रखना है कि यहाँ पे कोई मिनिमम एज नहीं बताया गया है क्वालिफिकेशन ऑफ Supreme Court के जजेस के लिए। मैंने आपको कहीं नहीं बताया, वो तो मैंने स्टार्टिंग में क्या बताया, must be citizen of India. तो ये पॉइंट आपको वहाँ पे एग्जामिनर ट्रिकी खेल सकता है, तो याद रखिए, ठीक है। अब हम अपॉइंटमेंट की बात करते हैं, तो जजेस of the supreme court are appointed by the president, ठीक है। तो प्रेसिडेंट का अगर मैं आपको एक काम बता दूं तो ये कई लोगों को अपॉइंट करते हैं। एग्जाम में अगर आपको क्वेश्चन नहीं आता है, निगेटिव मार्किंग नहीं है, तो देखिए किसी को कौन अपॉइंट करता है, तो मोस्टली प्रेसिडेंट कई इंपॉर्टेंट पर्सन को अपॉइंट करते हैं, आपको ये याद रखना है। इसके बाद the chief justice is appointed by the president again after consultation with such जजेस of the supreme court and high court as he deems necessary. Chief justice को प्रेसिडेंट अपॉइंट करता है, डायरेक्टली किसी को भी अपॉइंट नहीं करेगा, कुछ उनको कंसल्टेशन करना पड़ता है किसके साथ, जैसे जजेस of the supreme court and high court as he deems necessary. इसके बाद the other जजेस are appointed by president after consultation with the जज Chief Justice and such other जजेस of the Supreme Court and High Court as he deems necessary. तो मोस्टली प्रेसिडेंट हम देख रहे हैं कि यहाँ पे अपॉइंट कर रहे हैं, कहीं पे डायरेक्ट कर रहे हैं, कहीं पे उनको कंसल्टेशन की ज़रूरत होती है। तो कहाँ यहाँ पे उन्होंने कंसल्टेशन किया और यहाँ पे देखिए जजेस ऑफ the supreme court अगर वो क्वालिफाई करते तो वो अपॉइंट कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए the consultation with the chief justice is obligatory compulsory है in the case of appointment of a जज अदर देन chief justice. ठीक है, अब यहाँ पे ओथ की बात आज आती है तो वहाँ पे आगे देखिए प्रेसिडेंट जी का भी इस यहाँ पे मैंने फोटो यूज़ किया है, तो यही होते हैं जो ओथ दिलाते हैं। अब किस तरह से ये होता है देखिए, तो द, तो oath of, oath of office is administered by president of India. ठीक है, in the absence of president, अगर प्रेसिडेंट नहीं है तो some other person appointed by president would perform the same. हो सकता है कभी प्रेसिडेंट जी कहीं बा, बाहर के दौरे पे है, किसी और काम में वो बिजी हो इम्पोर्टेंट, या फिर या शायद वो बीमार हो, तो इस टाइम में वो क्या करते हैं, if I am not present I will arrange someone, वो किसी और को अरेंज कर देते हैं। तो ये थे important points related to oath. अब बात आती है मेन पॉइंट पे, मतलब सैलरी पे। तो देखिए सैलरीज, अलाउंसेस, उन्हें कुछ अलाउंस दिए जाते हैं जजेस को, privileges, leave and pension of the जजेस of the supreme court are determine from time to time by the parliament. ठीक है, यहाँ पे ये सारी सारी चीज़ों का सैलरीज उन्हें कहाँ से प्रोवाइड होती है, अलाउंस है, प्रिविलेज, तो ये कौन डिटरमाइन करता है, पार्लियामेंट डिटरमाइन करती है। अब इसके बाद देखिए no provision of pension in the constitution. तो कॉन्स्टिट्यूशन में ये जजेस की प्रोविजन जो पेंशन के बारे में नहीं बताया गया है, कोई प्रोविजन नहीं बताया है, ये तो हमारी पार्लियामेंट है, parliament has provided pension to the members. तो भाई ये जो जजेस है तो इनको पार्लियामेंट का thanks करना चाहिए, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ प्रोविजन इसके बारे में नहीं बताया गया है, बट पार्लियामेंट ने इन चीज़ों का ध्यान रखा है और रखना भी ज़रूरी है, क्योंकि अगर इनको इन चीज़ों का ध्यान नहीं रखा गया तो ये अपने पोस्ट का मिसयूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जजेस के लिए Supreme Court के कौन माई बाप है, पार्लियामेंट है या कॉन्स्टिट्यूशन है, तो ऑब्वियसली पार्लियामेंट है। अभी देखिए टेन्योर की हम बात करते हैं। The constitution has not fixed the tenure of a जज of the supreme court. यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन ने फिर से क्या कर दिया, अम, कुछ चीज़ों पे ध्यान नहीं दिया हमारे जज से रिलेटेड। तो यहाँ पे देखिए However it makes the following three provision in this regard. तो हमें देखना है, ये चीज़ों को याद रखना है टेन्योर से related. He hold office until he attain the age of 65 years. तो जजेस ऑफ Supreme Court के 65 इयर्स तक ऑफिस होल्ड करके रख सकते हैं। Any question regarding his age is to be determined by such authority and in such manner as provided by parliament. फिर से यहाँ पे पार्लियामेंट को इम्पोर्टेंट दिया गया है और ये चीज़ों को वो हैंडल करता है। इसके बाद ही कैन रिजाइन, कौन? जजेस ऑफ the supreme court हम कह सकते हैं, his office by writing to the president. तो प्रेसिडेंट के पास ये रिजाइन दे सकते हैं उनका। He can be remove from his office by the president on the recommendation of the parliament. He can be remove from his office by the president. ठीक है, प्रेसिडेंट के बाद ये रिजाइन दे रहे हैं, उनको बाद प्रेसिडेंट को रिमूव कर सकता है, but on the recommendation of the parliament. अब यहाँ पे एक कंसेप्ट आता है एक्टिंग chief justice जस्टिस। तो ये क्या है, इसको हमको समझना है। द प्रेसिडेंट क्या can appoint a judge of the Supreme Court as an acting Chief Justice of India. तो यहाँ पे फिर से हमारे प्रेसिडेंट जी अपॉइंट करते हैं Supreme Court के जज को as an acting chief justice of justice of India. कब कब अपॉइंट कर सकते हैं? The office of chief justice of India is vacant. तो जब ये पोस्ट वैकेंट हो जाएंगी, कब होंगी? राजीनामा देते हैं या उनकी डेथ हो जाती है या उनको निकाला जाता है, तब ये सीट खाली हो जाएंगी। उसके टाइम में एक्टिंग chief जस्टिस को हमारे प्रेसिडेंट अपॉइंट कर सकते हैं। तो उसके बाद chief justice of India is temporarily absent. तो हमारे जो chief justice of India अगर टेम्पोरली अब्सेंट है उस टाइम में ये इसको वहाँ पे एक्टिंग chief जस्टिस को अपॉइंट कर सकते हैं। The chief justice of India is unable to perform the duties of his office. अगर हमारे chief justice of India उनके ड्यूटी को परफॉर्म करने के लिए अनेबल है, ठीक है, तो उस टाइम में एक एक्टिंग chief जस्टिस लाया जाता है। तो यहाँ पे सवाल ये होता है कि ये एक्टिंग chief जस्टिस जो है क्या वही काम करता है जो chief justice of India करते हैं? ऑब्वियसली उनको वो पावर मिलता है, जब तक कोई नया चीफ जस्टिस नहीं आता है उस पोस्ट पे तब तक एक एक्टिंग chief justice जस्टिस वहाँ पे होता है, क्योंकि उस पोस्ट को हम खाली नहीं रख सकते, बहुत काम होता है, हर चीज़ को मैनेज करना पड़ता है, इसलिए ये एक कंसेप्ट लाया गया है एक्टिंग chief जस्टिस। तो ये बात याद रखना है, अगर सीट वैकेंट हो कब होती है? ऑब्वियसली उनको उनके जगह पे से निकाला जाए, उनकी डेथ हो जाए या एक्सेट्रा। अगर वो अब्सेंट हो, अब्सेंट भी हो सकते हैं अगर बीमार है तो कुछ और रीज़न है, ठीक है, उस टाइम में वो अब्सेंट होंगे। Unable to perform the duties of his office, तो उनकी ड्यूटी करने के लिए वो असक्षम है, तब भी उनको यहाँ पे हम एक्टिंग chief जस्टिस ला सकते हैं। उसके बाद ad hoc Judge बोल के एक कंसेप्ट आता है। Ad hoc जज जज is appointed by the chief justice of India.
तो यहाँ पे हमें कंफ्यूज नहीं होना है, Acting chief justice को कौन अपॉइंट करता है? प्रेसिडेंट। बट अगर बात आ जाती है ad hoc judge तो उनको कौन अपॉइंट करता है? Chief justice of India with the prior concern of the president. ठीक है, प्रेसिडेंट से वो कंसर्न करते हैं, मगर अपॉइंटमेंट कौन करता है? Chief justice of India. When there is a lack of quorum in the Supreme Court. Uh, क्या होता है, समटाइम्स काम बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, कई सारे दिक्कतें आती है इस टाइम में, तो इस टाइम में वो ad hoc judge को ला सकते हैं। तो इसके बाद और भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने इस वीडियो में कवर की है। तो उससे पहले एक छोटी सी आपसे रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए। नीचे एक, इस तरह का एक आइकॉन होगा, बेल आइकॉन, सॉरी एक सब्सक्राइबर का आइकॉन होगा, उस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद एक बाजू में बे, बेल आइकॉन आता है, उसको भी आपको क्लिक करना है ताकि सबसे पहले आपको इस वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाए। ठीक है, तो इस तरह के मैं और कुछ वीडियो लाऊंगा, लेकिन प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब बटन पे आप क्लिक कीजिए और इसे सब्सक्राइब कीजिए। उसके बाद और एक कंसेप्ट है अटेंडेंस ऑफ the retired जज। तो ये क्या होता है, देखिए, attendance of the retired जज of the Supreme Court as a जज ऑफ Supreme Court. तो जो जज रिटायर हो जाते हैं उनको फिर से एज अ Supreme Court के जज के पोस्ट पे लाया जाता है। कब? जब बहुत सारा वर्क बढ़ जाता है, इस टाइम में ये एक्सपीरियंस होते हैं, तब किस तरह से इनको अपॉइंट किया जाता है। देखिए, जो chief justice with the prior concern of the president, यहाँ पे भी इनको कौन अपॉइंट करता है, याद रखिए chief justice of India की यहाँ पे एडहॉक के टाइम में भी chief justice of India है, एक्टिंग एक्टिंग उसके बाद देखिए हमने Acting chief justice देखा था, बट वहाँ पे प्रेसिडेंट अपॉइंट करते थे, बट यहाँ पर फिर से chief justice of India appoint कर रहे हैं प्रियर कंसर्न विद प्रेसिडेंट। ठीक है, can request in written a retired judge of the Supreme Court to sit and act as a judge of Supreme Court if there is excess work, work before the court. तो एक रिटर्न वो रिटर्न में लिखकर किसको सेंड करते हैं Retired Judge को कि आप आइए एक्ट कीजिए as a जज ऑफ Supreme Court. तो यहाँ पे कब तक, जब तक काम, काम फिर से नॉर्मल लेवल पे नहीं आ जाता है तो ये एक्ट कर सकते हैं Supreme Court के जज की तरह। कौन? Retired जजेस। तो भाई ये तो Retired Judge कह रहे हैं कि हम आएंगे, बट what about हमारे सैलरी के बारे में क्या? तो when a retired जज perform the role as a जज of Supreme Court he draws a salary allowance of जज ऑफ Supreme Court. तो मिलती है उनको सैलरी भी मिलती है, उतनी मिलती है जो Supreme Court के जजेस की होती है। तो यहाँ पे उनको देना भी ज़रूरी है सैलरी। तो इस तरह से ये मेंशन है।
अब यहाँ पे independence of supreme court, तो देखिए जैसे मैंने कहा था कि हमारे एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर और जुडिशरी, ये तीन ऑर्गन है हमारे सिस्टम के। तो अब यहाँ पे इनको इनका इंडिपेंडेंस दिया गया है Supreme Court को। क्यों? क्योंकि बाकी जो है इन पे दबाव ना डाले, इनको रॉन्ग डिसीजन लेने के लिए मजबूर ना करे। तो देखिए कुछ इनको प्रोविजंस दिए गए हैं, अधिकार दिए गए जिससे ये इंडिपेंडेंस बन जाते हैं। सेपरेट फ्रॉम एग्जीक्यूटिव, एग्जीक्यूटिव से ये सेपरेट होते हैं। Constitution has guaranteed to keep a distinction between the judiciary the executive in matters of public services. तो ऑब्वियसली इनको एग्जीक्यूटिव से अलग रखा गया है ताकि ये अपना काम अच्छी तरह से कर पाए। नॉर्मली क्या होता है, नेताजी का कॉल आता है और हमको तो पता है उस स्टोरी के भाई इसको छोड़ दो, ठीक है, भले ही उसने कितने भी खून क्यों ना किया हो, तो वो किस पे कंट्रोल रख सकते हैं हमें पता है, पुलिस डिपार्टमेंट पे तो पूरा कंट्रोल होता है, ठीक है, जाने दीजिए वो टॉपिक को। बट यहाँ पे देखिए इनको इंडिपेंडेंस दिया गया है Supreme Court को। उसके बाद ban on practice after retirement, तो क्या होता है, any जज of the supreme court is not allowed to practice in any court of law in India. अब बैन ऑन प्रैक्टिस इसलिए रखी गई है कि कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि ये बाद में खुद के फ़ायदे के लिए शायद ये जजेस कोई गलत डिसीजन ले ले के बाद में हमें भाई और भी यहाँ पे प्रैक्टिस करना है तो किसी से पंगा मत लो, ताकि सही डिसीजन ना ले। तो इस तरह के इंडिपेंडेंस रखा है उनको। उसके बाद expenditure expenditure charge on consolidated fund, तो उसमें क्या आता है देखिए, एक्सपेंडिचर चार्ज में salaries, allowances, pensions are charge on the consolidated fund of India on which the executive has little control. तो कभी-कभी एग्जीक्यूटिव क्या करेंगे, इनको धमकी दे सकते, आपको फ्रैंकली मैं कह रहा हूँ, या फिर दबाव ला सकते कि हम क्या तुम्हारी सैलरी, पेंशन जो ये सब चीज़ें हैं हम इनमें प्रॉब्लम करेंगे, तो ऐसा नहीं कर सकते ये, ठीक है। उसके बाद सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर, ऑब्वियसली वही बात आती है कि हम तुमको, हम तुम्हारे पोस्ट से पहले निकाल देंगे, तुमको इतना इतना टाइम दिया गया उससे पहले मैं आप धमकी दे सकता है कोई उसको कि आप अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी तो हम तुमको निकाल देंगे, तो ऐसा भी नहीं कर सकते। ये सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर दिया गया है, ठीक है। एनी जज of the supreme court can be remove, ठीक है, by any arbitrary manner, he can only be remove by the way in which the constitution has decided. तो कॉन्स्टिट्यूशन ने जैसा डिसाइड किया है उसके हिसाब से निकालेंगे, नहीं तो कोई ऐरा गहरा आ रहा है एक फोन लगा लेते हैं और उसको उसके पोस्ट से निकाला जाएगा, ऐसा नहीं होता है भाई यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद देखिए वे ऑफ अपॉइंटमेंट का भी एक सही तरीका होता है। ये पॉइंट इसलिए है मेरे हिसाब से कि आ, कोई समझो नेता है तो वो कहे, वो क्या कहेगा कि उसका कोई, उसको वहाँ पे, उसका वहाँ पे भी जुडिशरी में भी उसको खुद का दबदबा रखना है तो किसी अपने को ही वो अपॉइंट करा देगा। ऐसा नहीं होता, एक प्रोसेस है, सही तरीके से होता है, क्योंकि गलत आदमी वहाँ पे ना आ जाए उस पोस्ट के लिए। द जज of the Supreme Court are appointed by the president on the recommendation of members of the judiciary itself. Fix service allocation, any condition of work can not be change after the appointment of जजेस which goes against the interest of the, तो फिक्स एक सर्विस एलोकेशन दिया जाता है। इसके बाद ये पॉइंट यहाँ पे रिपीट हो गया है, तो ये आपको ऑब्वियसली अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा कि एग्जीक्यूटिव का कंट्रोल नहीं होता है भाई इन चीज़ पे। अगर होता तो बात कुछ और होती, बहुत ज़्यादा इस इस Supreme Court के जजेस को या फिर जुडिशरी को प्रेशराइज किया जाता। ऐसा नहीं है, आज भी लॉ बरकरार है इंडिया में और ये सिस्टम अच्छी तरह से मेरे हिसाब से तो अभी भी चल रहा है। बाकी हर तरफ तो घपला चालू है, हमें सब पता है, ठीक है। इसके बाद देखिए कंडक्ट ऑफ जजेस, तो conduct of जजेस can't be discuss by the parliament और state legislature with respect to the conduct of जजेस। तो इनके बातें भी डिस्कस नहीं कर सकता कोई भी, इनके डिसीजंस, ये इंडिपेंडेंस होते हैं पूरी तरह से। देखिए power to punish for its contempt, Supreme Court can punish any person for its contempt. कोई गलती करेगा, कोई क्राइम करेगा तो ये पनिश कर सकते हैं। उसके बाद इनके जो जूरिस्डिक्शन होते हैं, jurisdiction of Supreme Court can't be decrease, नहीं डिक्रीज कर सकते ऑब्वियसली, कोई ऐरा गहरा आएगा और डिक्रीज कर देगा, ऐसा नहीं होता है, क्योंकि इंडिपेंडेंस रखना बहुत ज़रूरी है Supreme Court को। तो ये सारे पॉइंट आते हैं इसके इंडिपेंडेंस में। उसके बाद देखिए Indian Polity by Laxmikant, ये बुक बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आप कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम अगर दे रहे हो, Indian Polity अगर आपको पढ़ना है तो आपको यही बुक पढ़ना है, आपका टाइम वेस्ट नहीं करना है कोई और बुक पे। इसी बुक पे क्वेश्चन आते हैं। ये एक हम कहेंगे ऑथेंटिकेट बुक है Laxmikant जी की, या फिर इन्होंने पूरी मार्केट को कवर किया है, इनका डोमिनेंस है, कोई और बुक इनके सामने टिक नहीं सकती। तो इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, वहाँ से जाके भी आप उसे परचेस कर सकते हैं। बहुत अच्छी बुक है, अच्छी तरह से इसे पढ़िए। वीडियो से आपको कंसेप्ट क्लियर समझ जाएंगे, बट रीडिंग भी बहुत ज़रूरी है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप परचेस कर सकते हो। अब देखिए jurisdiction and power of Supreme Court, तो Supreme Court को कुछ बहुत ही अलग हम कहेंगे या कुछ ऐसे पावर दिए गए हैं कि हमने कई केसेस देखी है जहां पे Supreme Court के जज ने बहुत बड़े बड़े मिनिस्टर को उनके उन्होंने जो गलत काम किया है या करप्शन में या कुछ हम कहेंगे के लिए उन्होंने उनको सज़ा दी है, ठीक है। तो बहुत अच्छे पावर्स दिए गए हैं Supreme Court को, जैसे कि original jurisdiction, writ jurisdiction, appellate jurisdiction, advisory jurisdiction, revisory jurisdiction.
और कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड, उसके बाद power of judicial review, other powers. तो ये सारे पावर्स दिए गए हैं किसको? Supreme Court of India को। तो इस वीडियो में इनको प्रॉपरली सिखा पाना, बता तो दूंगा मैं थोड़ा-थोड़ा, बट वो ठीक नहीं होगा, इंपॉर्टेंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इसको हम एक अलग वीडियो में jurisdiction and powers of supreme court का मैं बनाऊंगा, उसमें डिटेल में ट्रिक के साथ अच्छी तरह से हम इसे समझेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। आ, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। Thanks for watching my video.